लेकिन इन सब के बीच वक्त निकाल कर एक ऐसा काम किया जो कोटा के छात्रों के लिए संजीवनी साबित हो सकती है कॉंग्रेस के राश्री अध्यक्ष राहूल गांधी ने सोशल मीडिया के जरिये कोटा को कोचिंग विद्यार्थियों को असफलता से नहीं घबराने और मेहनत करने का संदेश दिया है कोटा में हुई कोचिंग इस्टुडेंट्स की आत्महत्या की घटनाओं पर चिंता जताई है और इस बार राहूल ने छात्रों का होसला बढ़ाते हुए लिखा कि आप हार न मानें आप सभी पर हमें नाज हैं इसके साथ ही उन्होंने अभी भावकों से भी कहा है कि बच्चे बहुत पहनत करते हैं इसलिए उन पर जितना कम दबाव हो उतना बेहतर है राहूल ने पोश्ट बुदवार को दबहर एक बचकर बतिस मिनट पर डाली शाम साथ पज़े तक साथ हजार लोगों ने इस पोश्ट पर रियक्ट किया और इसके साथ ही करीब तीन सो कमेंट्स और पांसो च्छपल लोगों ने इस पोश्ट को शेयर किया है तो आपको बता दें कि ये जो ग्यान है वो राहूल गांधी की तरफ से दिया गया है लेकिन ग्राफिस के जरे भी हम आपको बताते हैं कि राहूल की छात्रों से आप पील क्या कुछ रही है तो असफलता स्थाई नहीं होती मैं छात्रों से कहना चाहता हूँ कि कोई भी असफलता स्थाई नहीं होती आप हाद ना माने आप सभी पर हमें नाज़े आप मेहनत करें होस्ता रखें किसी ना किसी रूप में काम्याबी आपकी कदम जरूर जुमेगी हमें गर्व है आप पर छात्रों के माता पिता से प्रार्थना है कि बच्चे बहुत मेनद करते हैं उन पर दबाओ जितना कम हो उतना ही बहतर है मैं आप सभी छात्रों से कहना चाहता हूं कि दबाओ में कभी भी रहने की जरूरत नहीं है